इतने लोग इकट्ठा हुए हैं और ये देखिए एक परिवार पूरा बिखर गया है। अगर इस डंपिंग को लेकर और उस कृषि पट्टे पे जो खनन हो रहा था उसको लेकर आपने मेरा कवरेज देख लिया होता, मेरी बात सुन ली होती, मेरी शिकायत सुन ली होती, उस पर कार्रवाई कर दिया होता, तो आज इनका बेटा, इनका पति, इनका बाप, जो भी इन, इनके परिवार के लोग हैं वो आज जिंदा होते, लेकिन वो अब चले गए। और क्या ही फर्क पड़ता है आपके लिए, तो वो सिर्फ आंकड़ा होगा, फर्क तो इन लोगों को पड़ेगा। जिंदगी भर के लिए इनका बेटा चला गया।
ये पत्नी
ये पत्नी है, आपके पति की मृत्यु हुई है?
हाँ सर। हमारे अब तो के करे सहारे हम जियब। अपन
कितने बच्चे हैं आपके?
दो बच्चे हैं। हम इतना गरीब मनई, हमारा आदमी दिन भर मजदूरी करे, शाम का ले आवे खाई जी कुल।
अच्छा, वो, वो ट्रक जो है जिससे उनकी मृत्यु हुई है, उस ट्रक पे बालू भी था?
हाँ, उस ट्रक पूरा भरा लाल।
अच्छा, ट्रक पे गीला बालू था कि सूखा बालू था?
गीला बालू।
गीला बालू था। अब खनन साहब ही बता दीजिए, आजमगढ़ वाले खनन साहब, कि गीला बालू लादा गया है, मजदूर ला देंगे कि फिल्टर मशीन लगा के और पोकलेन मशीन लगा के उसको निकाला गया होगा? अवैध है कि नहीं है? काश सर आपने मेरी बात सुन ली होती तो आज इनका पति जिंदा होता। काश आपने सुन लिया होता सर। क्यों नहीं सुन पा रहे थे? क्या आपकी मजबूरी थी? क्या पैसा मजबूरी बन गई थी? क्योंकि ये गांव वाले उसी दिन से आरोप लगा रहे थे, अधिकारी तो घुसखोर होना, पैसा लेके पटा जाना। ऐसा है क्या? ये सवाल है। आप उनकी माँ हैं?
हाँ, सवाल का जवाब नहीं हुई तो का जवाब दी है? उनके पास सवाल का जवाब नहीं हुई। आज इनका बच्चा रहता तब इनके अखरत, तब इनके लड़के बच्चे तब कैसे जीते हैं? दूसरे की मजबूरी ना के समझत। अब हम लोग के ऊपर का बीतत है, कैसे हमन जियत रानी, कैसे खात रानी दू दू बच्चे। अब हमन के के सहारा बा?
तो क्या फर्क पड़ता है भाई, उन लोगों को क्या दिक्कत है?
रात दिन फेंकरी न आगे खोजवैया न पीछे, दिन भर मजदूरी करन, शाम का लेके आवे। अब तू लोग के कौन फर्क बा भाई? तू लोग के ऐसा पड़त तब न फर्क रहा। गरीबन के केहू ना खोजवैया।
यहाँ पे गांव के कुछ लोग हैं?
हाँ, सभी लोग गांव के हैं।
नहीं, जो इन यहाँ यहाँ इस गांव के, आप लोग इसी गांव के हैं।
हाँ, इस गांव के।
ये बताइए कि आप लोगों ने शिकायत की इन सब चीज़ों की?
ये छत्तीस बार शिकायत हो गया, थाने पर गए, थाने से नहीं सुनवाई हुआ।
पचास बार तो पचास बार तो मैं ही फोन किया।
हाँ, बेलघाट थाना पर गया, आगे।
आप बोलिए, हम पकड़ ले वाणी। क्या नाम है आपका?
महेंद्र दुबे।
हाँ।
हम वो प्रधान भी पुराने ज़माने से हैं, मेरे पिताजी भी प्रधान थे, लेकिन कितना बार
हम्म। हम्म। हम्म, मोबाइल बंद कीजिए, किसी का बज रहा है। हम्म।
कितना बार शासन प्रशासन को कहा गया, बालू खनन वाले को कहा गया आज हमारे ग्राम सभा की दशा दीन दशा हो गई है।
हम्म। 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 हम्म।
सबके आँखों में बालू जाता है।
हम्म।
निर्मम हत्या हुई।
हम्म।
अभी छत्तीस साल के हैं उनके।
निर्मम हत्या हुई है।
हाँ निर्मम हत्या हुई है।
हम्म।
छत्तीस साल के उम्र में उनकी औरत बेसहारा हो गई है। ट्रक उनके दो बच्चे थे, वो बताई हैं आपके सामने।
कितने बच्चे थे उन बच्चे? हम्म।
ट्रक निकला, एक संतराज यादव का मकान था, उसके दीवार को तोड़ दिए। कहने पर लोगों ने कहा, नहीं दारू नहीं पिया था।
दारू पिया था।
और वो वो मालिक दारू नहीं पिया था।
जगह ही नहीं है मुड़ने का।
हम्म।
ट्रक वाला नसाई।
यह जो संतराज यादव के मकान की बात कर रहे हैं, कॉर्नर पर है, उनके दीवार को तोड़ दिया गया।
हम्म। हम्म।
सुबह बालू के खनन के मालिक आए, उनसे वार्ता भी हुई।
हम्म।
कहना क्यों मकान आप लोग जो है सड़क पर कर दिए?
हम्म।
उन्होंने कहा कि दीवार टूट गई और घर यही है हमारा, उल्टा सीधा किए।
हम्म।
हम लोग बहुत दिन से समहुतापुर के बेली की जनता परेशान है।
हम्म। हम्म। हम्म।
ये एकमात्र एक ही रोड था, इसके अलावा कोई रोड नहीं था।
हम्म। हम्म।
यहाँ जो है ट्रक बार बार जाते थे।
हम्म।
हर बच्चे जो का घर मकान इसी पर है।
हम्म।
यह इलाज है कि 500 मीटर के दूरी पर बालू का खनन होना चाहिए, न कि 50 मीटर की दूरी पर होना चाहिए।
हम्म।
यह बिल्कुल अपराध है और हमारी जनता मिट जाएगी, इसलिए कि सबकी मौत हो जाएगी, सारे बच्चे रोएंगे।
हम्म।
अभी तो 36 साल की उम्र की बात है, उनके पास कुछ नहीं है, उनके पास कुछ नहीं है, बेसहारा हैं।
हम्म।
हम इससे ज़्यादा तो नहीं कह पाएंगे, बस हम अपनी बात को।
रोशन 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 जैकब मैम, यदि आप यह वीडियो देख रही हैं तो जान लीजिए कि आपके जो अधिकारी हैं, आपके कार्य क्षेत्र के जो संबंधित अधिकारी हैं, वो बहुत भ्रष्ट हैं। वो कहने के बाद भी नहीं सुनते हैं। आप यकीन जानिए, मेरे पास सबूत है, मैंने कितनी बार इन अधिकारियों को फ़ोन किया, लेकिन इन अधिकारियों ने एक बार भी नहीं सुना। मैम, आपके बड़े बड़े दावे फेल हो जा रहे हैं मैम। यदि आप वीडियो देख रही हैं तो इस बेबस लाचार महिला का आंसू देखिएगा। यदि आप यह वीडियो देख रहे हैं तो इस माँ के आंसुओं को देखिएगा और देखिएगा कि सिर्फ और सिर्फ आपके लापरवाह अधिकारियों की वजह से ये सारी चीज़ें हुई हैं। अगर किसी ने एक बार भी मेरी बात को सुन लिया होता, छोड़िए इन गांव वालों की बात नहीं सुनी, एक पत्रकार की अगर एक बार भी अगर उन लोगों ने बात सुन ली होती तो आज ये नौबत नहीं आती। अधिकारियों ने भ्रष्टाचार की पूरी सीमा क्रॉस कर दी। काश जब हमने शिकायत की उन लोगों ने संज्ञान ले लिया होता। बताइए, ये यहाँ पे हटिएगा, हटिए, ये पहाड़ खड़ा कर दिया गया है, यहाँ से लेके वहाँ तक पूरा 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 आ, कितना बीघा है?
दस बीघा में पूरा का पूरा, वो भी गांव के ठीक बीचों बीच, ये बगल में ये सब घर है, पूरा का पूरा सब घर है। अब बताइए लोग कैसे जी रहे होंगे इस बालू में। आंधी हवा हवा दिखाइए, हवा लगातार चल रहा है। ये कल लगा है, ये कल लगा है, कल लगा है।
कल लगा है। हाँ मौत हो गया तब लगा है।
बताइए, ये अभी कल लगा है।
ये मौत कल हो गया उसके बाद लोग लगाए हैं।
हम्म
और हम लोगों को अभी से दिखाई देना बंद हो गया दो ही साल में।
बस कानून को दिखाने के लिए लगाया गया है कि मतलब हम मतलब वो कर रहे हैं।
अभी साल डेढ़ साल हुआ। हाँ।
हम्म और सही तरीके से अगर आप खनन के मानक को देखिए तो ये लाइसेंस ही तुरंत सीज करके इसको जब्त कर लेना चाहिए
हाँ उसके पहले नहीं लगा।
आए और चुपचाप चले गए।
तुरंत।
एक, एक मिनट, इसके लिए हम लोग मुख्यमंत्री के आवास दरबार में गए, वहाँ
हम्म हम्म
सर ये दिया था।
भी दरखास्त हुआ, कोई सुनवाई नहीं हुई।
ये मुख्यमंत्री जी को दिया था हम लोग।
हम्म
मिल के दिया था हमको। ये गांव का साइन है
आजमगढ़ का यह खनन है तो क्यों गोरखपुर में रखा गया?
हम्म
लेकिन कुछ कार्रवाई नहीं हुआ।
गोरखपुर में रखा गया तो क्यों जो है कटिया में रखा गया?
हम्म, मैं बता दे रहा हूँ क्यों रखा गया, मैं बता दे रहा हूँ चाचा सुन लें।
कटिया कटिया में और नीचे नीचे जो है एक ही मात्र रोड है।
हाँ मैं बता रहा हूँ क्यों हो रहा है। जानते हैं क्यों ऐसा किया गया है? ताकि खनन अगर गोर आजमगढ़ के अधिकारियों को फ़ोन कीजिए तो वो गोरखपुर के अधिकारियों को ट्रांसफ़र कर दें, और गोरखपुर के अधिकारियों को फ़ोन करिए तो आजमगढ़ को ट्रांसफ़र कर दें। ये है अधिकारी।
ये पैम
नेताजी लोग हमारे देश में झूठे में बदनाम है कि नेता भ्रष्ट होते हैं, नेता भ्रष्ट होते हैं।
पैमाइश हाँ हाँ अधिकारी पैमाइश हुआ जब इनका जो खनन का ठेका लिया गया तो यहाँ पैमाइश हुआ, तो जो भी अधिकारी आए थे गोरखपुर से आए थे।
हम्म
गोरखपुर के अधिकारियों ने यहाँ पैमाइश करके यहाँ बालू खनन का आदेश कर दिया।
हम्म
यह बिल्कुल गलत है, डंपिंग का आदेश दे दिया।
डंपिंग का आदेश दे दिया। हम्म
यह नहीं सोचे कि इस गांव के बीचों बीच में 500 मीटर की दूरी पर रहना चाहिए। सबकी हालत गंभीर हो रही है।
हम्म चलते रहिए उधर चलिए, मौके पे मैं आप लोगों को लेके चलता हूँ और मैं आपको सड़क, एक मिनट आप लोग पीछे हो जाइए, आप लोग पीछे हटिए। आप लोगों को वो सड़क भी दिखाता हूँ जिस सड़क पे ये सारी चीज़ें हो रही हैं। थोड़ा तेज आइए। अब आप सोचिए कि किस तरह से मतलब कि ये सारी चीज़ें हो रही हैं और जब हम जैसे पत्रकार आवाज़ उठाते हैं तो उसे भी अनदेखी कर दिया जाता है। ये रोड की दशा है, ये रोड की दशा है। जब ओवरलोडेड ट्रक चलेगा तो कोई भी रोड रहेगा ऐसा ही हो जाएगा। इसको देखकर आप आप पछतावा मत कीजिए।
से निकलना है घर से निकलने गए तो यहाँ जब ठेहुन भर पानी लगेगा तो सर कहाँ जाएगा ये?
और ये बरसात का मौसम आने वाला है, ये इन लोग का तमाम घर है और ये रोड है, ये चक्रोट है। बाकी हम आपको उस जगह पे भी ले चलेंगे जहाँ पे उस व्यक्ति की को ट्रक ने कुचल दिया और उसकी मृत्यु हो गई। आप ज़रा सोचिए कि इसके उसके उसके घर वालों के साथ के ऊपर इस समय क्या बीत रही होगी। खनन अधिकारी गोरखपुर, खनन अधिकारी आजमगढ़, एसडीएम साहब आजम खजनी और एसडीएम यहाँ पे कौन से कौन सा वाला पड़ता है इनके वहाँ आजमगढ़ वाला जो है
महाराजगंज?
जो भी था मैंने एक बार फ़ोन किया था वहाँ के एसडीएम को जब मैं पहली बार आया था, यानी कि उधर उस साइड के भी एसडीएम को और इस साइड के एसडीएम को सबको मैंने सूचना दे दिया था।
सब देख
और ये पीडब्ल्यूडी का रोड है, इसकी दस, दशा देख लीजिए क्या दशा है। सब मिला जुला के ये अधिकारियों की हालत है। आप चिल्लाते रह जाइए, फ़ोन करते रह जाइए, ये फ़ोन नहीं उठाएंगे, फ़ोन उठाएंगे, आपकी शिकायत सुनेंगे, उसके बाद आपके ऊपर आ जाएगा, समझौता करने का दबाव बनाने लगेंगे, तमाम चीज़ें होती रहती हैं। ये सिस्टम है और सिस्टम जो भी हो, जैसा भी हो, ठीक है, चलो ठीक है, एक बार के लिए मान लेते हैं, चलो जाने देते हैं। लेकिन जिनके परिवार का, जिनके परिवार का व्यक्ति आज इस दुनिया में नहीं है, अभी रतनपुरा में जब बालू खनन हो रहा था तो वहाँ पे भी मैंने कवरेज किया। जब आप फिल्टर लगा के कुंड बना देंगे तो वहाँ पे बच्चे की मृत्यु होगी कि नहीं होगी? वहाँ पे भी एक लड़के की मौ-, मौत हो गई थी।
बच्चे बहुत छोटे छोटे हैं सर। बच्चे बहुत छोटे छोटे हैं सर।
ये ये ग्रामीण एक गांव का रोड है और यहाँ पे इस रास्ते से ट्रक आ रहे हैं।
ये सर ग्रामीण का रोड है ना। ये बच्चे बच्चे निकलेंगे कहाँ जाएँ? छोटे छोटे बच्चे हैं सर। मृत्यु होगी ट्रक आएगा तो।
हम्म।
ये ट्रक चलने वाला रोड नहीं है सर ना।
तो सब मिला जुला के इन अधिकारियों की जो लापरवाही है वो मैंने आपको दिखाया। अब हम चलेंगे उस व्यक्ति के घर पे जहाँ पे ये एक्सीडेंट हुआ था और उनके घर की हालत हम आपको दिखाएंगे।